So hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग प्रिंट करने वाले हैं अल्फ़ाबेट टी को। ओके, तो इस star pattern को फॉर्म करने के लिए हमारे पास में यहाँ पर कुछ नंबर ऑफ लाइंस है जिसके बिहाफ पर हम इस पैटर्न को जो है वो प्रिंट करने वाले हैं। ओके, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो जाके चैनल SUBSCRIBE कर लीजिए। यहाँ पर हमारे पास में दो प्ले है, जिसमें से एक प्ले लिस्ट है हमारे पास में star pattern प्रोग्राम्स की, जिसमें इंक्लूड है बहुत सारे सिंपल से लेकर advanced star pattern programs. तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप इन्हें वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। हमारे पास में यहाँ पर एक और प्लेलिस्ट है जिसका नाम है बेसिक सी प्रोग्राम्स, जिसमें इंक्लूड है implementation of S T R L E N functions और बहुत सारे प्रोग्राम्स। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास में लगभग 48 टू 49 वीडियोस हमने यहाँ पर अपलोड कर दिए हैं, तो आप इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। अब कोड लिखने के लिए सबसे पहले हम Vs code को ओपन करेंगे। देन यहाँ पर हम फाइल पर जाएंगे। देन यहाँ पर मैं ओपन फोल्डर पे जाऊंगा एंड मेरा फोल्डर जो है वो डेस्कटॉप पर है, तो मैं डेस्कटॉप पर जाऊंगा। देन यहाँ से यूट्यूब क्वेश्चन नाम के फोल्डर के अंदर जाकर मैं star pattern प्रोग्राम्स नाम का जो फोल्डर है उसे यहाँ पे ओपन कर लूँगा। अब जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो फोल्डर है वो ओपन हो चुका है। ओके, तो अब हमें यहाँ पर करना क्या है, बेसिकली यहाँ पर देखिए हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है star pattern के वो कर रखे हैं, लगभग 16 टू 17 वीडियोज जो है वो हमारे पास में यहाँ पर अवेलेबल है। ओके, तो अब हम करेंगे क्या, सबसे पहले यहाँ पर हम करेंगे फाइल क्रिएट। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फाइल का नाम देंगे pattern underscore eighteen dot C. Okay, यहाँ पर हमारी फाइल जो है वो क्रिएट हो चुकी है। ओके, अब सबसे पहले हम थोड़ा सा जूम कर लेंगे हमारी स्क्रीन को एंड देन उसके बाद में यहाँ पर हम लिखेंगे basic structure of C program. तो सबसे पहले बेसिक स्ट्रक्चर में आता है हेडर फाइल्स। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सबसे पहले हेडर फाइल हमारी hashtag include S T D I O dot H, ये हमारी पहली हेडर फाइल होगी। देन सेकंड हेडर फाइल होगी hashtag include conio dot H. Then आता है मेन फंक्शन का डिक्लेरेशन। ओके, यहाँ पर हम करेंगे मेन फंक्शन का डिक्लेरेशन। देन उसके बाद में आता है open and closing curly braces and then return zero. Okay, ये बेसिक स्ट्रक्चर होता है। अब इस स्ट्रक्चर को समझेंगे हम यहाँ पर। तो हमारी जो पहली हेडर फाइल होती है वो होती है standard input output header file. इस हेडर फाइल के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन इंक्लूड होती है इनपुट एंड आउटपुट ऑपरेशंस के बारे में, जो भी हम प्रोग्राम में परफॉर्म करने वाले हैं अभी। Okay, then second header file होती है हमारी console input output header file. इस हेडर फाइल के अंदर हमारे सारे printf function, scanf function, get change function, ये जितने भी फंक्शन है ये सारे इंक्लूड होते हैं इस हेडर फाइल के अंदर। देन आता है मेन फंक्शन का डिक्लेरेशन, जो कि होता है main entry point of the C program. अब उसके बाद में यहाँ पर हम करने वाले हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लेंगे कुछ नंबर ऑफ लाइंस जिसका डेटा टाइप मैं रखूंगा इंट। ओके, तो यहाँ पे हमने वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया है। अब एक प्रिंटफ फंक्शन का यूज करेंगे एंड यहाँ पर मैसेज प्रिंट करेंगे एंटर the number of lines. Okay, यहाँ पर हमने मैसेज प्रिंट कर दिया है। देन उसके बाद मैं स्लैश एन का यूज़ करूंगा। मैं यहाँ पर स्लैश एन क्या होता है, स्लैश एन होता है हमारा एस्केप सीक्वेंस ऑपरेटर जो हमारा कर्सर नेक्स्ट लाइन पर लाकर देता है। अब स्कैनएफ फंक्शन का यहाँ पर मैं यूज़ करूंगा एंड मेरी वैल्यूज़ को जो है वो मैं इनपुट ले लूँगा। अब यहाँ पर मैं परसेंट डी फॉर्मेट स्पेसिफायर का यूज़ करने वाला हूँ एंड यहाँ पर हम यूज़ करेंगे एड्रेस ऑफ ऑपरेटर का एंड लाइन्स वेरिएबल के अंदर हमारे नंबर ऑफ लाइन्स जो है वो हम यहाँ पर इनपुट ले लेंगे। ओके, अब उसके बाद में हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, दो लूप लगाएंगे। एक लूप होगा हमारा रोज के लिए एंड अनदर लूप जो होगा हमारा दूसरा वाला वो होगा हमारा कॉलम्स के लिए। तो फॉर देन एक वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे इंट आई, इसको इनिशियलाइज करेंगे जीरो से, I is less than lines then I plus plus. Okay, then उसके बाद में वापस एक और लूप लगाने वाले हम कॉलम के लिए, for int J equals to zero, J is less than lines, J plus plus. Okay, अब यहाँ पर हमने जो भी हमारा पैटर्न देखा था तो वहाँ पर हमारे पास में कुछ कुछ जगह पर स्पेसेस थे एंड कुछ कुछ जगह पर हमारे पास वहाँ पर स्टार थे। तो हम यहाँ पर स्टेप वन में देखेंगे तो यहाँ पर हमने किया क्या है, number of rows and columns को हमने क्या कर दिया, डिफाइन कर दिया है। ओके, तो हमने क्या दे दिया, पोजीशन दे दिया स्टार्स को कि हमें कहाँ कहाँ पर स्टार प्रिंट करना है। अब स्टेप टू में हम ये देखेंगे कि हमारे स्टार्स कहाँ कहाँ पर प्रिंट हो रहे हैं। जैसे जैसे हमारा आई का वैल्यू यानी कि जो हमारे रोज हैं वो वेरी हो रहे हैं तो हमारे कॉलम्स की क्या क्या पोजीशन है जहाँ पर हमें स्टार्स चाहिए। तो जब आई इक्वल्स टू जीरो है तब हमें J equals to zero one two three four चाहिए। देन जब i इक्वल्स टू वन है तब हमें j इक्वल्स टू टू चाहिए, i इक्वल्स टू टू है तब हमें j इक्वल्स टू टू चाहिए, देन जब i इक्वल्स टू थ्री है तब हमें j इक्वल्स टू टू चाहिए, देन जब i इक्वल्स टू फोर है तब हमें j इक्वल्स टू टू चाहिए। ओके, अब यहाँ पर हम करेंगे क्या, हम सबसे पहले स्टेप थ्री में देखेंगे यहाँ पर तो हमने हमारे पैटर्न को डिवाइड कर दिया है नंबर ऑफ ब्लॉक्स में। तो जो हमारा ब्लॉक वन है वो हमें कौन सी कंडीशन जनरेट करके दे रहा है, i equals to equals to zero, मतलब जब हमारा i का वैल्यू जीरो रहेगा तब हमें क्या करना है, स्टार को जो है वो प्रिंट करना है। ओके, देन सेकंड ब्लॉक जो है वो हमारा क्या कंडीशन जनरेट कर रहा है यहाँ पर, j equals to equals to lines minus one divided by two. अब lines minus one divided by two का मतलब क्या होता है, लाइंस माइनस वन मतलब क्या होगा, सपोज अगर हम यहाँ पर लाइंस लेंगे फाइव तो five minus one four, then divided by two, तो हमें ये क्या मिल जाएगा, हमारा सेंटर कॉलम मिल जाएगा। अब यहाँ पर हमने लाइंस माइनस वन इसलिए लिया है क्योंकि जो हमारा जे है, जो हमारा कॉलम का जो लूप है वो हमारा रन हो रहा है जीरो से लेके फोर तक। तो जो फोर वैल्यू है उसे ऑब्टेन करने के लिए हमने क्या किया, लाइंस माइनस वन किया है। ओके, तो फोर डिवाइडेड बाय टू करेंगे हम तो हमारा जो सेंटर कॉलम है वो हमें यहाँ पर मिल जाएगा। ओके, अब स्टेप फोर में हम कंक्लूड करेंगे हमारे फाइनल कंडीशंस को। तो यहाँ पर हमारे पास में सबसे पहली कंडीशन है i equals to equals to zero, then second condition है हमारे पास में यहाँ पर j equals to equals to lines minus one divided by two. अब इसी कंडीशन को हम लिखेंगे हमारे लूप के अंदर, कॉलम वाले लूप के अंदर। तो हम यहाँ लिखेंगे इफ, देन उसके बाद में जब हमारा i equals to equals to zero तब चाहिए हमें और ऑपरेटर का यूज करेंगे। देन जब हमारा j equals to equals to lines minus one हो डिवाइडेड बाय टू हो तब हमें क्या चाहिए, स्टार चाहिए। तो हम यहाँ पर करेंगे सिंपली प्रिंटफ एंड यहाँ हम दे देंगे स्टार। ओके, देन एल्स में हमें क्या चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, हमें चाहिए सिंपली स्पेसेस। तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रिंटफ एंड देन उसके बाद में सिंपली यहाँ पर हम दे देंगे स्पेसेस। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास में जो हमारा स्टार और स्पेसेस है वो प्रिंट हो गया है। अब मैं क्या चाहूँगा, जब भी मेरा नेक्स्ट रो स्टार्ट हो तो मुझे क्या चाहिए, एक नेक्स्ट लाइन चाहिए उसके लिए। तो मैं हर एक कॉलम के बाद में क्या दे दूंगा यहाँ पर स्लैश एन। स्लैश एन जैसे कि मैंने आप लोग को बताया हमारा कर्सर नेक्स्ट लाइन पर लाकर देता है, तो यहाँ पर हमने दे दिया है स्लैश एन। ओके, यहाँ ये स्लैश एन हम यूज़ करते हैं और किस चीज़ के लिए, न्यू लाइन के लिए। ओके, उसके बाद में अब हमारा प्रोग्राम जो है वो हो चुका है। अब हम टर्मिनल पे जाएंगे, देन न्यू टर्मिनल पे क्लिक करेंगे एंड हमारा टर्मिनल विंडो जो है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब सबसे पहले हमें कंपाइल करना होगा क्यों, ताकि हमारी जो एग्जीक्यूटेबल फाइल जो है वो यहाँ पर जनरेट होकर आ जाए। ठीक है, तो सबसे पहले हम कंपाइल करेंगे जी सी सी, देन फाइल का नाम डालेंगे हम यहाँ पर pattern underscore eighteen dot C. Okay, then जैसे मैंने एंटर किया यहाँ पर मेरी एग्जीक्यूटेबल फाइल जो है वो यहाँ पर जनरेट होकर आ चुकी है। अब इसे लाने के लिए ए प्रेस करेंगे, देन सिंपली टैब प्रेस करेंगे तो हमारी फाइल का जो नाम है वो यहाँ पर आ जाएगा। ओके, देन उसके बाद में हमने किया enter the number of lines, हमारी फाइल एग्जीक्यूट हो चुकी है यहाँ पर। सपोज यहाँ देता हूँ मैं फाइव, तो हमारा जो पैटर्न है वो हमें मिल चुका है। ओके, तो यहाँ पर एक चीज़ करते हैं, हम यहाँ पर प्रिंट एफ में दो लाइन और ले लेते हैं ताकि हमारा पैटर्न जो है वो हमें अच्छी तरीके से दिखाई दे। ओके, एंड यहाँ पर हम क्या करते हैं, इस रो वाले कॉलम के, रो वाले लूप के बाद में भी हम यहाँ पे क्या करेंगे, दो लाइन ले लेंगे। ओके, अब सिंपली हम वापस इस चीज़ को रन करेंगे, सी एल एस करेंगे सबसे पहले क्लीन करने के लिए, देन उसके बाद में कंपाइल किया, देन यहाँ रन किया एंड मैं डालता हूँ सपोज यहाँ पर फिफ्टीन, तो हमारा पैटर्न जो है वो हमें यहाँ पर अवेलेबल है। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना एंड कमेंट करना कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।